हेलो बच्चा पार्टी, आज हम पढ़ेंगे Faraday & Henry Experiment के बारे में। Electromagnetic induction समझने के लिए फैराडे और हेनरी ने एक्सपेरिमेंट दिया। ठीक है, फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में इन्होंने बताया करंट हम इंड्यूस कर सकते हैं with the help of magnet. किस तरीके से इंड्यूस किया जाता है, चलो देखते हैं। इस एक्सपेरिमेंट को परफॉर्म करने के लिए इन्होंने कॉयल ली एक, जिसके ऊपर कुछ टर्न्स ली, एन नंबर ऑफ टर्न्स हम बोल सकते हैं, ठीक है, और इसको कनेक्ट कर दिया एक गैल्वेनोमीटर के साथ। गैल्वेनोमीटर का काम होता है डिफ्लेक्शन का, जो हमें बताता है सर्किट में करंट फ्लो कर रहा है या नहीं। और यहाँ पे हमने एक लिया bar magnet, this is north and this is south pole. अब हमें पता है मैग्नेट की कुछ मैग्नेटिक फील्ड होती है, तो मैग्नेटिक फील्ड जो है वो इस तरीके से फॉर्म होंगी, इसकी नॉर्थ से आउटवर्ड होती है और साउथ के अंदर इनवर्ड होती है। ये पैटर्न हम इसके लिए ड्रॉ करते हैं। अब फर्स्ट इसने क्या कहा कि जब हम इस मैग्नेट का नॉर्थ पोल कॉइल की तरफ लेके जाते हैं तो गैल्वेनोमीटर के अंदर एकदम से डिफ्लेक्शन होता है, और डिफ्लेक्शन क्या शो करता है कि इस सर्किट के अंदर करंट इंड्यूस हो रहा है, ठीक है। लेकिन ये जो डिफ्लेक्शन है वो टेम्परेरी है। जब बार मैग्नेट में मोशन हम करा रहे हैं तो डिफ्लेक्शन हो रहा है। अगर हमने इसको स्टेशनरी कंडीशन में रख दिया तो यहाँ पर कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं होगा। अब इसकी मैग्नेटिक फील्ड है और ये मैग्नेटिक फील्ड जब कॉइल के साथ लिंक करेगी तो ये क्या बनाएगा, magneticflux, और सर्किट के अंदर करंट इंड्यूस होगा। और करंट की जो डायरेक्शन होगी वो अपोज करेगी इसकी डायरेक्शन को। ये इधर फ्लो कर रहा है तो करंट की जो डायरेक्शन होगी वो इस तरीके से आ जाएगी। इस तरीके से हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे। जब इसको हम इसमें एंटर करा रहे हैं तो फील्ड लाइंस जो हैं वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे फॉर्म हो रही हैं। मैग्नेट जैसे जैसे इसके पास आएगा करंट जो है वो क्या होगा, बढ़ता चला जाएगा। नेक्स्ट सिचुएशन में ये क्या कह रहा है कि अगर हम मैग्नेट को दूर लेके जाते हैं तो गैल्वेनोमीटर के अंदर जो डिफ्लेक्शन होगा वो अपोजिट होगा, और डिफ्लेक्शन किसको शो कर रहा है कि सर्किट के अंदर करंट फ्लो कर रहा है। लेकिन यहाँ पे जो फील्ड लाइन्स है वो क्या होंगी, कम हो जाएंगी। फील्ड लाइन्स कम होंगी तो जो करंट है वो भी क्या होगा, कम हो जाएगा। जब हम इसको फास्टली मूव करा रहे हैं टुवर्ड द कॉइल और अवे फ्रॉम द कॉइल, तो गैल्वेनोमीटर के अंदर जो डिफ्लेक्शन होगा वो फास्टली होगा।
लेकिन अगर हम इसको स्टेशनरी कंडीशन में रख रहे हैं तो यहाँ पे कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं हो रहा है और डिफ्लेक्शन शो कर रहा है सर्किट के अंदर करंट इंड्यूस हो रहा है। तो यहाँ से क्या कंक्लूजन निकलता है कि अगर हम बार मैग्नेट का मोशन में रखते हैं इसको, या रिलेटिव मोशन हम ले रहे हैं कॉइल और मैग्नेट के बीच में, तो उस कंडीशन में सर्किट के अंदर करंट इंड्यूस हो रहा है। फर्स्ट से ये कंक्लूजन निकलता है। इसको हम इस तरीके से लिख लेंगे। अब हम देखते हैं second experiment, current induced by current. इस केस में हम बार मैग्नेट यूज़ ना करके एक कॉइल यूज़ करेंगे। अब यहाँ पे हम दो कॉइल यूज़ कर रहे हैं। फर्स्ट जो कॉइल है इसको हमने कनेक्ट कर दिया है गैल्वेनोमीटर के साथ, एंड यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं कॉइल। इस केस में क्या होगा, यहाँ पे हमने एक बैटरी लगा दी है तो बैटरी से करंट फ्लो करेगा इस तरीके से, और जब करंट फ्लो करेगा तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड जो है वो क्रिएट होगी, और मैग्नेटिक फील्ड जब इस कॉइल के साथ लिंक करेगी तो वो क्या बनाएगी, magneticflux. इस तरीके से यहाँ पे कुछ पैटर्न क्रिएट हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इस कॉइल को मूव कराएंगे टुवर्ड this coil. जब हम इस कॉइल को इसके पास लेके आएंगे तो ये फील्ड लाइंस इसके साथ लिंकअप करेंगी, और जैसे ही ये इसके साथ लिंक करेंगी गैल्वेनोमीटर के अंदर डिफ्लेक्शन होगा। अब डिफ्लेक्शन क्या इंडिकेट कर रहा है, सर्किट के अंदर करंट प्रोड्यूस हो रहा है। सेम अब हम इस कॉइल को इससे दूर मूव लेके जा रहे हैं तो भी गैल्वेनोमीटर डिफ्लेक्शन शो कर रहा है, तो इसका मतलब करंट यहाँ पे इंड्यूस हो रहा है, और जो करंट की डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, इसके अपोजिट। अब ये जो डिफ्लेक्शन है यहाँ पे, ये एक टेम्परेरी डिफ्लेक्शन है, ठीक है। अगर हम इसको रेस्ट में रख देते हैं, कॉइल को मूव नहीं करा रहे हैं, तो इसके अंदर कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं होगा यहाँ पे। तो इसका मतलब यहाँ पे भी क्या कंक्लूजन निकलता है, जो हमने फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में पढ़ा कि अगर रिलेटिव मोशन हो रहा है तो यहाँ पे करंट इंड्यूस होगा सर्किट में, अदरवाइज यहाँ पे सर्किट के अंदर करंट इंड्यूस नहीं होगा। और ये जो कॉइल है वो किसकी तरह बिहेव कर रही है, एक बार मैग्नेट की तरह। जितना फास्टली हम इसको कॉइल के पास लेके जा रहे हैं और जितना फास्टली इससे दूर लेके जा रहे हैं, उतना ही डिफ्लेक्शन फास्टली गैल्वेनोमीटर के अंदर होगा। कुछ इस तरीके से ये डायग्राम बनेगा। इसको हम सी से डिनोट कर लेंगे, first coil, and this is C dash another coil. यहाँ पे इसका जो आपको लिखना है सेम चलेगा, ऐसे ही लिखेंगे। डिफरेंस ये रहेगा, यहाँ पे बार मैग्नेट वर्ड की जगह आप क्या यूज़ करोगे, कॉइल। Got it.
Third experiment, current induce by changing current. First and second experiment में हमने देखा रिलेटिव मोशन हो रहा है कॉइल के बीच में, बार मैग्नेट के बीच में। तो क्वेश्चन अराइज होता है, क्या रिलेटिव मोशन के बिना भी करंट इंड्यूस कर सकते हैं? तो फैराडे ने अपने एक्सपेरिमेंट में ये शो किया कि without any relative motion we can induce the current. अब वो किस तरीके से होगा स्टेशनरी कंडीशन में? सेम यहाँ पे हम दो कॉइल यूज़ करेंगे और कॉइल के अंदर हम एक conducting material like iron insert कर देंगे। दो कॉइल लिए हमने, दोनों स्टेशनरी फॉर्म में। फर्स्ट कॉइल के साथ हमने गैल्वेनोमीटर अटैच किया है, सेकंड के साथ हम यहाँ पे की यूज़ कर रहे हैं और हमने इसको बैटरी के साथ कनेक्ट किया है और यहाँ पे हमने एक मटेरियल, कंडक्टिंग मटेरियल इसके अंदर इंसर्ट कर दिया है। अब देखो जैसे ही हम की को प्रेस करेंगे गैल्वेनोमीटर जो है वो मोमेंट्री डिफ्लेक्शन शो करेगा और मोमेंट्री डिफ्लेक्शन क्या इंडिकेट कर रहा है, सर्किट के अंदर करंट इंड्यूस हो रहा है और इमीडिएटली वो वापस से ज़ीरो पे आ जाएगा। जब हम की को कंटिन्यूसली प्रेस करके रखेंगे तो गैल्वेनोमीटर के अंदर कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं होगा, ठीक है। जैसे ही हम की को रिलीज़ करेंगे गैल्वेनोमीटर में दोबारा से एक डिफ्लेक्शन होगा और जो डायरेक्शन है वो अपोजिट होगी और पॉइंटर वापस से ज़ीरो के ऊपर आ जाएगा। ये डिफ्लेक्शन क्या शो कर रहा है कि यहाँ पे करंट इंड्यूस हो रहा है। तो इस कंडीशन में हमने विदाउट एनी रिलेटिव मोशन जब हम की को प्रेस कर रहे हैं और रिलीज़ कर रहे हैं तो यहाँ मोमेंट्री डिफ्लेक्शन हो रहा है और मोमेंट्री डिफ्लेक्शन ही शो कर रहा है कि सर्किट के अंदर करंट इंड्यूस हो रहा है। तो इस एक्सपेरिमेंट से फैराडे ने कंक्लूजन निकाला कि विदाउट एनी रिलेटिव मोशन हम करंट इंड्यूस कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, एक आयरन की रोड इंसर्ट करनी पड़ेगी along the axis of these coils. I hope आपको ये तीनों एक्सपेरिमेंट अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप comment box में लिख सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक करें, bell icon को प्रेस करें ताकि लेटेस्ट videos की notification आपको मिलती रहे। Thank you for watching my video.